केरल सरकार ने गवर्नर arif mohammad khan को केरल कलामंडलम डीम्ड टू विश्वविद्यालय के चांसलर के पद से हटा दिया है।
और एलडीएफ सरकार ने गुरुवार को केरल कलामंडलम डीम्ड यूनिवर्सिटी के नियमों में संशोधन किया है, जिससे राज्यपाल को चांसलर पद से हटाया जा सके और इस पद पर कला और संस्कृति क्षेत्र से जुड़े किसी बड़े शख्स की नियुक्ति की जाए।
अभी तक ये पद राज्य के राज्यपाल के पास रहा करता था और आपको बता दें कि विजयन सरकार का ये फैसला एक नए विवाद को जन्म दे सकता है। वहां यूनिवर्सिटी में वाइस चांसलर की नियुक्ति को लेकर पहले से ही विवाद चल रहा है। गवर्नर और राज्य सरकार के बीच लगातार तनाव की स्थिति है।
और केरल की शिक्षा मंत्री कह चुकी हैं कि अगर governor arif mohammad khan इस आदेश को नहीं मानते हैं और अध्यादेश पर हस्ताक्षर नहीं करते हैं तो उस स्थिति में राज्य सरकार विधेयक लाकर इसे पूरा लागू कराएगी।
जिस विवाद की वजह से केरल में राज्य सरकार बनाम राज्यपाल की जंग छिड़ी है, वो तो तब शुरू हुआ जब arif mohammad khan ने केरल के नौ यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर को इस्तीफा देने के निर्देश दिए थे।
केरल के राज्यपाल ने नौ यूनिवर्सिटीज के वाइस चांसलर्स को इस्तीफे का निर्देश देने के पीछे सुप्रीम कोर्ट के फैसले को आधार बताया था। तो आपको बता दें कि केरल में गवर्नर वर्सेस सरकार होता नजर आ रहा है, क्योंकि पहले नौ यूनिवर्सिटीज के वाइस चांसलर्स को हटने का आदेश दिया था गवर्नर ने, जिसके बाद केरल सरकार ने फैसला लेते हुए गवर्नर को ही चांसलर के पद से हटा दिया।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India T V news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।